आज हम शुरू करते हैं worksheet नंबर 97। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मंडे से लेके आपकी वेनसडे की जो वर्कशीट्स हैं वहाँ तक की आपकी सारी वर्कशीट पुरानी ही वर्कशीट है, ठीक है। तो आज आपकी जो थर्सडे की वर्कशीट है ये नई आई है, इसलिए मैं इसे बना रही हूँ, आप लोग ले लेंगे। पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, हिंदी की वर्कशीट है लिख लेंगे, अपना क्लास साथ में सेक्शन लिख लेंगे, रिमझिम है पाठ्य पुस्तक का नाम, अपना नाम, अपने टीचर का नाम। और आज जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं कौन सा, मन के भोले भाले बादल, ठीक है। तो आज हम भोले भाले बादल इसी को आगे पढ़ेंगे। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, चलिए शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, हमने कविता मन के भोले भाले बादल पढ़ी, यानी आज से पहले भी हम दो तीन बार इसको पढ़ चुके हैं अलग अलग हिस्सों में। आइए अब हम इस कविता से कुछ और सीखते हैं, यानी अब हम इस कविता से कुछ और अच्छी अच्छी बातें सीखते हैं। देखिए क्या बातें हैं वो। बच्चों, आपने देखा कि कविता की पंक्तियों में कुछ मिलती जुलती आवाज़ें, आवाज़ वाले शब्द आए हैं, जैसे बालों, गालों, लाते जाते, तूफानी, शैतानी आदि। अब देखिए इनके सारे लास्ट की जो आवाज़ें हैं ना आखिर की, वो देखिए सेम सेम है, है ना। तो क्या लिखा है, मिलते जुलते समान लय वाले शब्दों को क्या कहा जाता है, तुकांत शब्द कहलाते हैं। यानी ऐसे जो शब्द होते हैं जिनकी आवाज़ें मिलती जुलती होती हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, तुकांत शब्द कहते हैं। तो अब पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि निम्नलिखित शब्दों के तुकांत कविता जो शब्द हैं उस कविता में दिए गए उनको सोचकर लिखिए। तो अब आपको देखिए शैतानी और काले ये दो हैं। अब इनके तुकांत वाले यानी जो इनकी तुकबंदी के शब्द हैं वो आपको लिखने हैं, ठीक है। तो यानी जिसमें लास्ट में ये ऐसी नी या काले आए वो आपको लिखना है। चलिए तो इसके आंसर हम लोग देख लेते हैं। देखिए पहला आपका क्या है, शैतानी है ना, तो शैतानी से क्या बना, तूफानी और पानी, ठीक। अब अगला देखते हैं। देखिए ये आपका लिखा है ना काले, तो इसका क्या हो जाएगा, मतवाले और वाले। तो देखिए सब में आ और ले, आ और ले, आ और ले, है ना। तो आले आले सब में आ रहा है ना, काले, मतवाले और वाले। तो इस तरह से ये आप लिख लेंगे। चलिए आगे पढ़ते हैं अब हम। अब आपका प्रश्न नंबर दो दिया है कि कविता के आधार पर सही वाक्यों के सामने सही और वह गलत वाक्यों के सामने गलत का निशान लगाइए। तो अब देखिए बादल सबका कहना मानते हैं, तो ये यस है या नो। बा, बादल मोर के पंख लगाए हुए हैं, तो ये सही है या गलत। बादल झरझर पानी बरसाते हैं, अब ये बताइए सही है या गलत। और ये वाला बादल कभी कभी जिद्दी बन जाते हैं, तो देखिए बादल सबका कहना मानते हैं तो ये तो गलत है, बादल तो अपने मन की करते हैं, किसी का नहीं सुनते, ठीक। अब यहाँ लिखा बादल मोर के जैसे पंख लगाए हुए हैं, तो ये भी गलत है। क्यों? क्योंकि वो टोपी लगाए हैं जोकर जैसी, है ना, हाथी जैसी सूंड वाले, लेकिन मोर के पंख वाले नहीं हैं, ठीक है। पंख तो वो परी जैसे हैं। अब क्या लिखा है, बादल झरझर पानी बरसाते हैं, तो ये सही है कि हाँ बादल झरझर पानी बरसाते हैं। और उसके बाद लिखा है कभी कभी बादल जिद्दी बन जाते हैं, तो ये भी ठीक है, बादल जिद्दी बन जाते हैं। हम्म।
तो आप इस तरह से इनमें ये दोनों आपके गलत हो जाएंगे और ये दोनों आपके सही हो जाएंगे, आप लोग लिख लेंगे। इसके अलावा ये पोएम जो है, यानी ये जो आपकी कविता है, ये मैंने अलग से वीडियो में बनाई है, तो आप लोग उसे देखेंगे ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए। अब आपको अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं पानी हमारे जीवन में महत्वपूर्ण है, यानी आप सबको पता है कि पानी के बिना हमारी ज़िंदगी मुमकिन नहीं है, हम मर जाएंगे अगर पानी ख़त्म हो जाएगा। हुँ? अगर पानी नहीं होगा तो कोई भी जीवित नहीं रह सकेगा। देखिए आ गई वही बात, इसीलिए हमें पानी की बर्बादी को रोकना चाहिए, यानी हमें अगर कहीं दिख रहा है कि कोई पानी बर्बाद कर रहा है तो हमें उसको रोकना चाहिए। एक दिन जब रानी विद्यालय जा रही थी तब उसने देखा कि रास्ते में एक पानी का नल खुला हुआ है, यानी एक बच्ची है रानी, आप लोग जैसी है वो भी प्यारी प्यारी, तो उसने क्या देखा कि पानी का नल खुला हुआ है और पानी जो है बेकार में बह रहा है, यानी कोई उसका इस्तेमाल भी नहीं कर रहा, वो फालतू में बह रहा है। रानी उस नल को बंद करना चाहती है, लेकिन वह पहुंचने में, यानी अब उसे वहां जाना है, उसे थोड़ी सी परेशानी हो रही है। क्या आप रानी को नल तक पहुंचाकर पानी की बर्बादी को रोकने में मदद करेंगे? तो अब आपको रानी की मदद करनी है। देखिए ये आपकी जैसी एक प्यारी प्यारी बच्ची खड़ी है, रानी जिसका नाम है, और ये देखिए यहाँ पानी बह रहा है। हम्म, अब आपको मदद करनी है रानी की कि कैसे वो पानी को ख़त्म कर, रोक सकती है, बंद कर सकती है नल को। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं थोड़ा सा जूम करके। देखिए रानी के लिए जाने का रास्ता तो यहीं से है, ठीक। अब हम देखते हैं यहाँ अगर वो मुड़ती है तो रास्ता बंद है, हम नीचे आते हैं, ये देखिए इस तरह से, ठीक है, आते जाइए आते जाइए, ये देखिए यहाँ फिर रास्ता बंद हो गया, अब तो हम लोग फंस गए। तो हम लोग दोबारा से शुरू करते हैं। अब हम लोग किधर से चलते हैं, देखिए ऐसे करके चलते हैं हम लोग, यहाँ से चलते हैं, ये आ गए हम लोग, ठीक है। इसके बाद यहाँ से हम लोग यूँ निकल के आए और यहाँ से आने के बाद यहाँ से इस तरह से यूँ गए और वापस यूँ करके यूँ आए और उसके बाद यहाँ से निकल के ऐसे घूमे, लेकिन यहाँ तक नहीं जाएंगे, यहाँ से वापस इधर ही घूम लेते हैं और ऐसे करके ये घूम के और ये हम पहुँच गए नल के पास, ठीक है। चलिए एक बार साफ साफ बना लेते हैं हम लोग। देखिए कहाँ से चले थे हम लोग, यहाँ से चले, ऐसे करके ये आए ऐसे, ठीक है, और उसके बाद ये ऊपर से निकले और इस तरह से नीचे से आए और नीचे से आने के बाद यहाँ गए, यहाँ से इधर घूमे और ऐसे करके ये नल के पास पहुँच गए, ठीक है। तो आप लोग इसे बना लेंगे अच्छा सा। इसमें आप अपने पेरेंट्स की या बड़े भाई बहन की हेल्प भी ले लेंगे। अब रानी ने नल को बंद कर दिया और वो अपने घर वापस चले गई, यानी स्कूल जा रही है तो अब स्कूल वापस चले जाएगी। चलिए आगे पढ़ते हैं। देखिए आपका अगला क्वेश्चन यहाँ क्या दिया हुआ है, प्रश्न नंबर चार, बच्चों क्या आपको भी लगता है कि नीचे दिए गए चित्र में कुछ गलत हो रहा है, बताइए तो क्या। अब देखिए ये चित्र आपको दिया गया, अब आपको बताना है क्या इस चित्र में कुछ आपको गलत दिख रहा है।
तो देखिए, मैं इसका आंसर आपको दिखाऊँगी, लेकिन ज़रा आप इस चित्र को देखिए और मुझे बताइए कि क्या इस चित्र में आपको कुछ गलत होता हुआ दिख रहा है? तो बिल्कुल सही पकड़ा आप लोगों ने। देखिए, ये बच्चा दांत मांज रहा है, लेकिन इसने नल को खुला छोड़ दिया है, है ना? तो चलिए इसका आंसर लिखते हैं हम लोग। अब देखिए, इसका आंसर ऐसे लिखेंगे, हाँ, दिए गए चित्र में बच्चा पानी को बर्बाद कर रहा है, यानी जब वह दांत साफ कर रहा है तो उसको नल बंद कर रखना चाहिए। यानी जब आप दांत साफ कर रहे हैं तो आपको नल का क्या करना है, बंद करना है। भाई जब आप दांत साफ करें, आपको कुल्ला करना है, तब आप नल को खोलें, है ना? तो इसलिए ये बच्चा क्या कर रहा है, पानी की बर्बादी कर रहा है। तो आप लोग इसको लिख लेंगे साफ साफ राइटिंग में। चलिए आगे पढ़ते हैं। देख सकते हैं इस तरह से ही आपकी वर्कशीट पूरी होती है। टीचर्स को अनुदेश दिए गए हैं कि आपको इसके काम के चलते जो भी प्रॉब्लम हो रही है उसको आपको समझाएं। लेकिन मैं उम्मीद करती हूँ मैंने आप लोगों को अच्छे से समझा दिया होगा। अब आपको कोई परेशानी तो हो नहीं रही होगी, लेकिन अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप अपने मम्मी पापा या फिर टीचर्स से बात कर सकते हैं। इसके अलावा मुझे भी कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए, तो अब इसके अलावा ये आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव दिया गया है कि बच्चों के साथ चर्चा कीजिए कि लोग पानी बचाने के लिए क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। तो देखिए, आपको अपने पेरेंट्स से पूछना है कि मम्मा हम पानी को कैसे कैसे बचा सकते हैं। देखिए, कुछ तरीके तो मैं आपको बता देती हूँ, इसके अलावा आप अपने पेरेंट्स से पूछेंगे तो वो आपको और अच्छे अच्छे तरीके भी बताएंगे। जैसे कि आप जब दांत मांज रहे हों, जैसे ये बच्चा दांत साफ़ कर रहा है तो क्या है, दांत साफ़ करते टाइम पे आप नल बंद रखें। हम्म, जब बर्तन धोए जाते हैं तो भगोने में या किसी बड़े बर्तन में पानी लेके धोए, नल को खुला ना छोड़ें। इसके अलावा जब बारिश का पानी होता है, जब बारिश हो रही होती है तो उस पानी को बचा के रखें ताकि पौधों में डालने के लिए या गाड़ी वाड़ी धोने के लिए आपके वो काम आ सके पानी, है ना। या अगर आपने मान लीजिए घर में कपड़े धोए हैं या इस तरह से कुछ काम कर रहे हैं तो कम से कम पानी का इस्तेमाल करें। हम्म, अगर आप रोज़ नहाते हैं, देखिए रोज़ नहाना बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप रोज़ अगर आप आधा घंटा नहा रहे हैं तो इसका मतलब ये है ना आप पानी वेस्ट कर रहे हैं। तो आप रोज़ नहाए लेकिन थोड़े पानी से नहाए, है ना। तो आप इस तरह से बहुत सारी चीज़ें जिनसे पानी को बचा सकते हैं। चलिए, तो आज की वर्कशीट को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.